Hi guys, how are you? I hope all of you are doing well. Guys, previous video में हमने मे बी और might बी को डिस्कस किया था। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी तो आप ऊपर आई के बटन पर क्लिक करके वो वीडियो देख सकते हैं। आज की इस वीडियो में हम may have, might have और may have to और might have to को डिस्कस करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं विद the structure. Structure में आपको सबसे पहले सब्जेक्ट उठाना है, उसके बाद may have या might have, फिर वर्ब की थर्ड फॉर्म और लास्ट में ऑब्जेक्ट। मान लें आप प्रेजेंट टाइम में खड़े हैं और आपका दोस्त आपको ये कहकर चला गया है कि वो घर जा रहा है। अब आप सोच रहे हैं कि यार वो घर पहुंच गया होगा। आपको नहीं पता कि वो पहुंच गया है या नहीं, आप बस अंदाज़ा लगा रहे हैं। तो कैसे ट्रांसलेट करेंगे? He may have reached home. मैंने मे बी और might बी वाली वीडियो में बताया था कि मे कहाँ यूज़ होता है और might कहाँ यूज़ होता है। अगेन रिपीट कर देता हूँ, मे वहाँ यूज़ होता है जहाँ पॉसिबिलिटी 50-60% हो और might वहाँ इस्तेमाल होता है जहाँ पॉसिबिलिटी 10-20% हो। तो अगर पॉसिबिलिटी कम है तो हम मे की जगह might लगा देंगे, जैसे he might have reached home. ये मॉडल्स हैं, ये सबके साथ सेम ही आते हैं। कहीं आप सोचें कि ही है तो हैज़ आएगा, he, she, it, I, we, you, they सबके साथ हैव ही आएगा। नेक्स्ट एग्जाम्पल देखते हैं। शायद उसने तुम्हारी किताब चुराई होगी, तो आप बैठ के अंदाज़ा लगा रहे हैं कि उसने चुराई होगी, तो कैसे ट्रांसलेट करेंगे? He may have stolen your book. और अगर चांसेस कम है तो he might have stolen your book. तो उर्दू में बनेगा कि कोई काम किसी ने कर दिया होगा, तो ये होगा कोई फ्यूचर नहीं है, ना ही यहाँ will be लगेगा और ना ही यहाँ will have लगेगा। Will say इसका कोई लेना देना नहीं है। अब अगर ऐसा सेंटेंस उर्दू में लिखा हो और आपसे कोई कहे कि इसे इंग्लिश में ट्रांसलेट करो, तो आप इसे ट्रांसलेट नहीं कर सकेंगे। आप कंफ्यूज हो जाएंगे कि may have लगाऊं या might have लगाऊं, क्योंकि दोनों में सिचुएशन सेम है। लेकिन अगर परसेंटेज साथ मेंशन हो, यानी लेस चांस या फिर मोर चांस, तब आप लगा सकते हैं। तो जब आप रियल लाइफ में बोलते हैं तो बोलने वाले को तो पता होता है कि उसके माइंड में ज़्यादा पॉसिबिलिटी है या कम पॉसिबिलिटी है। मान लें जैसे आपके घर में किसी ने ग्लास तोड़ दिया है, तो अब आपके दिमाग में आता है कि रोहान ने तोड़ा होगा। अगर ज़्यादा डाउट है कि इसने तोड़ा होगा तो आप बोलेंगे Rohan may have broken this glass. और अगर आपको किसी और पे डाउट है कि नहीं हादी ने तोड़ा होगा, लेकिन कम डाउट है, तो आप बोलेंगे Hadi might have broken this glass. अब हम देखते हैं may have to को और might have to को।
हम इनका इस्तेमाल पड़ सकता के लिए करते हैं, जैसे मुझे वहाँ जाना पड़ सकता है, उसे हॉस्पिटल जाना पड़ सकता है, हमें यूनिवर्सिटी जाना पड़ सकता है, यानी कोई काम करना पड़ सकता है। यहाँ भी हम पॉसिबिलिटी को ध्यान में रखेंगे। ज़्यादा है तो मे, कम है तो might. स्ट्रक्चर देखते हैं। स्ट्रक्चर में सबसे पहले सब्जेक्ट, उसके बाद may have to या might have to, फिर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म और लास्ट में ऑब्जेक्ट। एग्जाम्पल देखते हैं। मुझे हॉस्पिटल जाना पड़ सकता है। अगर ज़्यादा पॉसिबिलिटी है तो I may have to go to hospital. अगर पॉसिबिलिटी कम है तो I might have to go to hospital. अगर नेगेटिव बनाना हो तो may might शुरू में आ जाएगा। मसलन, क्या मुझे जाना पड़ सकता है? अगेन अगर पॉसिबिलिटी ज़्यादा है तो may I have to go. अगर पॉसिबिलिटी कम है तो might I have to go. अगर नेगेटिव बनाना हो तो may might के बाद नॉट लगा देंगे, बाकी स्ट्रक्चर वही रहेगा। I hope कि ये छोटी सी वीडियो आपके लिए हेल्पफुल साबित हुई होगी। अगर ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल साबित हुई है तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दें और इसी तरह की नॉलेजेबल वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो आप तक आसानी के साथ पहुंच सके। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।